Hey everyone, welcome back to your own channel thefinancialliteracy। मैं हूं आपके दोस्त राधी। सो दो तीन दिन के बाद मैं ये वीडियो बना रही हूँ और प्लस में कुछ अपडेट्स भी इस वीडियो में हैं, कुछ टाइमिंग्स चेंज होंगी रिकॉर्डिंग्स की because I am researching on some stocks और सम अदर थिंग्स, तो उसमें मेरा थोड़ा टाइम जा रहा है। सो, हम अभी इस वीडियो में Nifty banknifty का analysis करेंगे। कुछ स्टॉक्स हैं जिसके बारे में भी हम यहाँ पर, अ, थोड़ा स्टडी करने वाले हैं, थोड़े पैटर्न स्टडी करने वाले हैं। So let's start with stocks first. पहले हम वोल्टास जो है इसी स्टॉक के बारे में स्टडी करेंगे। सिर्फ टेक्निकल analysis हमें देखना है। भैया अगर आप देखोगे तो यहाँ पे वोल्टास में क्या हुआ है, इसने बहुत अच्छा यहाँ पर हेड एंड शोल्डर एक जो पैटर्न था, आप जैसे डबल बेस बोल लो, बॉटम बेस बोल लो, यहाँ पे इसका ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट के बाद जो स्टॉक है उसने अगर आप नोट करोगे तो कोई भी ग्रीन कैंडल नहीं दी। ये weekly टाइम फ्रेम पर हम देख रहे हैं। सेम ही स्टॉक को जाके अगर आप डेली टाइम फ्रेम पर यहाँ पर जाके नोट करते हो तो सेम स्टॉक का अच्छा ब्रेकआउट हुआ, लेकिन जब ये ब्रेकआउट हुआ था तो उस टाइम पे एक ऑपोजिट कलर कैंडल हमें डेली टाइम फ्रेम पर मिल गई थी। वैसे ही जैसे breakout candle opposite colour candle है, इसका लो एसएल, इसका हाई जैसे ही निकलेगा, हमने यहाँ पे डायरेक्ट एंट्री की और एक अच्छा जो फर्स्ट लेवल का टारगेट है वो हमें यहाँ पर आते हुए दिख रहा है। नाउ अब वोल्टास में क्या है कि ये अपने प्रीवियस रेंज के पास पहुंच गया है और एक्चुअल में ये 2022 की रेंज है। अगर इस रेंज का दोबारा से एक ब्रेकआउट यहाँ पर हमें मिल जाता है और डेली टाइम फ्रेम पर इसी तरीके से एक ऑपोजिट कलर कैंडल करके कॉन्टिन्यूएशन मिलेगा तो हम दोबारा से thirteen sixty two one, thirteen sixty two का जो लेवल है, यानी ऑलमोस्ट और यहाँ से 25% का जो रैली है वो यहाँ पर हम देख सकते हैं। ठीक है, this is on the basis of analysis और जो भी मेरा एक्सपीरियंस है अब तक को लेके उसके बेस पर है। ठीक है, अब इसके अलावा मैं अगर यहाँ से इसको रिमूव कर देती हूँ और weekly टाइम फ्रेम पर अगर हम जाते हैं, so mainly opposite colour candle अगर आपको, अ, जो है weekly टाइम फ्रेम पर मिले और उसका फिर कॉन्टिन्यूएशन मिले तो वो बहुत अच्छा साइन होता है। बट मोस्टली केसेस में weekly टाइम फ्रेम पर हमें नहीं मिलती है, डेली टाइम फ्रेम पर हमें मिलती है क्योंकि वो कम टाइम फ्रेम में चला जाता है। सो, अगर यहाँ पर ये जितने स्ट्रांगली वोल्टास मूव कर रहा है, अगर दोबारा से इसका एक ब्रेकआउट आता है, यहाँ पर हम थोड़ी पोजीशन बना सकते हैं। अगर दोबारा इसका कॉन्टिन्यूएशन होता है तो हम और इस रैली को जाते हुए देखेंगे। Now second जो, अ, यहाँ पर है वो है टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स हमारे पोर्टफोलियो में बहुत टाइम पहले से है और बहुत टाइम पहले हमने रिकमेंड किया था ईओडी में, जब हमने स्टॉक के बारे में डीपली डिस्कशन किया था तो ईओडी में हमने टाटा मोटर्स लिया था, मेरे पोर्टफोलियो में भी है टाटा मोटर्स। ठीक है, और काफ़ी अच्छा रिटर्न इसने 2020 से दिया है, यानी जो एक बड़ा फुल हमें देखने को मिला था कोविड के टाइम पे, उस टाइम पे इसका लो अगर आप देखोगे 70 था and currently it is trading on eight hundred fifteen. So basically जब यहाँ पे टाटा मोटर्स था उस टाइम पे भी इसने ये सेम पैटर्न बनाया था बेस, और इसका ब्रेकआउट होया। ब्रेकआउट आने के बाद पैटर्न ने दोबारा से एक एम पैटर्न बनाने की कोशिश की, लेकिन दोबारा से एक अपसाइड रैली मिली। Now note this pattern, this is ascending pattern और ट्रायंगल पैटर्न आप इसको बोल सकते हो, असेंडिंग डिसेंडिंग जोड़ो, trending, ट्रेंड ट्रायंगल आप इसको बोलोगे। ये जो फो ये जो पैटर्न है इसका एक्चुअल मतलब होता है कि रेंज स्क्वीज हो रही है। रेंज स्क्वीज का मतलब है पहले रेंज बड़ी बनी थी, फिर धीरे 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 स्मॉल होती गई। उस टाइम पे सेलर्स एंड बायर्स दोनों ही बहुत ज़्यादा टाइट रेंज में चले गए और फिर वो जिस डायरेक्शन में फटता है उस डायरेक्शन में एक अच्छा मूव मिलता है। दोबारा से ये फटा, उसके बाद हमें यहाँ पर एक ऑपोजिट कलर कैंडल मिली, इसका लो एसएल एंड डायरेक्ट तब से हमारी एंट्री यहाँ पर बनी हुई है। अगेन यहाँ पर एक एंट्री बनी थी जब दोबारा से इसका हाई ब्रेकआउट हुआ विद ऑपोजिट कलर कैंडल, दोबारा एंट्री थी, अगेन इसका हाई ब्रेकआउट हुआ। और अब अभी अगर आप देखोगे तो ये weekly टाइम फ्रेम पर दोबारा से इसने इस वीक अपने प्रीवियस जो हाइज थे वो ब्रेक किए हैं। At the daily time frame पर भी अगर आप इसे जाके देखोगे तो ये वाली जो रेंज बनी थी काफी दिनों की, आज उसका ब्रेकआउट आया, यानी ऑलमोस्ट 29 दिसंबर से 10 जनवरी की जो रेंज यहाँ पे थी दस पंद्रह दस दिन के अराउंड, उसका आज ब्रेकआउट आया। तो this is a good stock to invest in long term के विजन पे अगर आप देखते हो तो। नाउ अब हम चलते हैं अपने इंडेक्स पे और यहाँ पर हम समझने की कोशिश करेंगे कि बिग पिक्चर किस चीज़ को यहाँ पर बता रहा है। फर्स्टली इंडेक्स स्टार्ट करने से पहले there is a disclaimer और कुछ पॉइंट्स। अब से आपको weekly analysis मिलेगा, ऑप्शंस आपको किस तरीके से करने हैं। weekly analysis में हम सारी चीज़ें सीखेंगे कि इंडेक्सेस में इंडिकेटर्स कौन से यूज करना है, प्राइस एक्शन क्या बोल रहा है, विक्स क्या बोल रहा है, वो सारा एक weekly analysis वीडियो में आपको मिलेगा। डेली ट्रेडिंग की वीडियोस और डेली analysis वीडियो आपको मेनली एक्सपायरी पर मिला करेंगी, ताकि एक्सपायरी रिलेटेड जो वीडियोस हैं यानी एक्सपायरी रिलेटेड जो analysis है वो आपके पास रहे। इसके अदर्स दिन में मैं जो अपडेट्स दूँगी वो सिर्फ Telegram Channel पर आपको मिलेंगे, जो कि हमारे पब्लिक चैनल है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, सो weekly analysis में हम बहुत डीपली डिस्कशन करेंगे, कोई इंपॉर्टेंट ही ज़्यादा analysis है तो वो आपको थ्रू टेलीग्राम ही मिल जाएगा। और ईओडी में जो हमारा पेड ग्रुप है इसमें तो डेली चीज़ें होती है analysis वाली कि आज क्या हुआ कल क्या हुआ। अगर आप यहाँ पर जाके देखोगे भी तो यहाँ पे इस तरीके से जैसे कुछ प्रीवियस चार्ट्स अगर आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे तो इस तरीके से चार्ट्स के थ्रू सीखा जाता है कि यहाँ पर इससे हमारा ब्रेकआउट आया, यहाँ पर इस तरीके से हमारी ट्रैपिंग हुई, यहाँ पे इस तरीके से हमारा ट्रेड बनता था, ये सारे हमारे ईओडी के हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर सीखी जाती है। इसका कंप्लीट एक्सेस आपको किस तरीके से लेना है उसकी इन्फॉर्मेशन आपको पब्लिक चैनल पर मिल जाएगी। नाउ अब हम समझते हैं Nifty में अभी क्या चल रहा है। Nifty में अगर आप जाके देखोगे यहाँ पर तो एक रेंज बनी हुई है। अभी मैंने आपको टाटा मोटर्स में क्या दिखाया था अभी जस्ट मैंने आपको ये नोट नोट दिखाया है कि ये जो पैटर्न होता है रेंज स्क्वीज होने वाला है, बहुत स्ट्रॉन्ग पैटर्न होता है, इसके बाद बहुत अच्छी रैली आती है, ठीक है। तो अब अगर आप यहाँ पर देख रहे हो तो Nifty ने यहाँ पर एक बेस बना दिया है और ये रेंज स्क्वीज हो गई है। अगर ये रेंज का ब्रेकआउट आया तो जो इससे प्रीवियस रेंज में मार्केट ने हाई लगाया था चार परसेंट के अराउंड, तो ये सेम चार परसेंट का जो एक रन है हम एक अपसाइड देख सकते हैं ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड तक का रैली एक अपसाइड हमें यहाँ पर दिख सकता है इस रेंज के ब्रेकआउट के बाद। तो जिन लोगों को पोजिशनली इसमें ट्रेड लेना है आप यहाँ पर ले सकते हो, ठीक है। इस analysis के बेसिस पे एक बार अपना analysis भी खुद करना, खुद का दिमाग लगाना। It is not a call जो मैं यहाँ पर दे रही हूँ, it is just my analysis जो मुझे दिख रहा है। अगर इस रेंज का अपसाइड में ब्रेकआउट नहीं आता एंड मीनवाइल अगर इसका डाउन साइड में एक ब्रेकआउट हमें दिखता है तो डायरेक्ट मार्केट हमें इस लेवल तक इजीली दिखेगी, क्योंकि उसके बाद यहाँ पर कहीं पे भी कोई जो स्पेस है वो नहीं है जहाँ पर मार्केट को रोक सके। तो ये दोनों साइड के व्यू हमारे ओपन है जब तक प्राइस इस रेंज में है ट्रेडलेस। आज भी मैंने आपको एक चीज बोली थी, यहाँ पे जाके देखोगे तो कि 200 पॉइंट ऊपर नीचे का बेच के और बेटर है कि प्रीमियम एंजॉय कर लो, ठीक है। तो ये ऑप्शन सेलिंग के कुछ पार्ट है, लेकिन या तो आप एक्चुअल में ऑप्शन बाइंग ही करो या ऑप्शन सेलिंग ही करो, ऐसा नहीं कि दोनों में आप जंप कर रहे हो, कभी ऑप्शन बाइंग कभी ऑप्शन सेलिंग, तो this can't be done. इसके अलावा आप एक चीज एंजॉय करो, ऑप्शन बाइंग करो, अच्छे से वही करो, नहीं मिल रहा है ट्रेड बैठो आराम से और इंजॉय करो उस दिन, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से analysis है। Now same चीज अगर आप banknifty में जाके देखोगे, एक तो banknifty में मैंने आज आपको अपडेट भी किया था कि banknifty में सिर्फ एच डी एफ सी और आई सी आई सी आई बैंक गिर रहा है। इसके अलावा बैंक्स में अगर करेक्शन आ भी रहे हैं तो बाकी बैंक्स इतना ज्यादा करेक्शन का कोई मूव नहीं दे पा रहे और ऊपर से वेटेज एच डी एफ सी और आई सी आई की है, यानी ये जो रेंज यहाँ पर एक फॉर्म हुई है बैंक्स में, अगर बैंकिंग सेक्टर में अगर आप देखोगे तो ये कंप्लीट उसके जो हाई वेटेज स्टॉक्स है इस टाइम पे वो थोड़ा सा फॉल दिखा रहा है, बट इन दोनों बैंक्स के अब रिजल्ट आने वाले हैं, तो रिजल्ट अगर इनके अच्छे आते हैं तो हमें यहाँ पर भी काफी अच्छी रैली दिखेगी। सो ये हमारे लिए बन गया एक सपोर्ट रेंज एंड ये हमारे लिए अपसाइड से बन गई एक अपसाइड से डायरेक्ट हमारे लिए रेसिस्टेंस रेंज। जैसे ही इसका ब्रेकआउट हमें अपसाइड में देखने को मिलेगा जो स्ट्रॉन्ग है कंफर्मेशन वाला, वो ब्रेकआउट होगा इसका हाई का ब्रेकआउट। एंड अगर मीनवाइल अगर आप इसको थोड़ा सा एग्रेसिव एंट्री और थोड़ा जल्दी एसएल के साथ लेना चाहते हो तो आप इस ट्रेंड लाइन का अपसाइड का ब्रेकआउट में एंट्री ले सकते हो। दोबारा से जितना रन हमें यहाँ पर देखने को मिला है, जैसे मैंने अभी आपको टाटा मोटर्स में समझाया था, जितना रन हमें यहाँ पर देखने को मिला है इस ब्रेकआउट के बाद, सेम रन हमें ये नाइन परसेंट का अपसाइड में भी देखने को मिल सकता है। और फिफ्टी थाउजेंड का टारगेट तो हम वैसे भी लेके चल रहे हैं काफी टाइम से, जब से banknifty ने ब्रेकआउट दिया है, ठीक है। सो जब तक यहाँ पे है ये हमारा एक रेंज एरिया रहेगा। नाउ अब हम चलते हैं आज के दिन पे और आज हम समझेंगे कि सबसे ज्यादा हमारे लिए इम्पोर्टेंट क्या था। सी मैंने आपको काफी टाइम से बताया है, अ, जो हमारा सेटअप चल रहा है 75 डेज हार्ड का। आप इसमें जाके इनसाइड बार यहाँ पर यूज़ करोगे, ठीक है। इनसाइड बार की सेटिंग्स किस तरीके से आप चेंज कर सकते हो, यहाँ पर जाके you can change the colour of inside bar. ये सारी चीज़ें हटा सकते हो, शेप्स वगैरह इसकी नीड नहीं है, लेबल्स की भी नीड नहीं है। यहाँ से अब इनसाइड बार यहाँ पर लग गया, ठीक है। अब at the 5 minute time frame आपको मैंने क्या सिखाया है, एम और डब्ल्यू पैटर्न, और इसका analysis डेली आता है कि किधर एम बन रहा है किधर डब्ल्यू बन रहा है। Now at the 5 minute time frame ये मार्केट थोड़ा चौपी हो गया, लेकिन मार्केट ने अब स्टार्टिंग से पढ़ता है बेस कहाँ बना है। यहाँ पर बेस नहीं बना लेकिन रिजेक्शन बना है, ठीक है। इसका रिजेक्शन हुआ, मार्केट यहाँ तक आता है, यहाँ पे कोई बेस बना नहीं बना, यहाँ पर बेस नहीं था। उसके बाद प्राइस ने एक फॉल दिया, यहाँ पर भी कोई बेस नहीं बना, इस ये पूरा रेंज चौपी हो गया, इसमें कोई बेस नहीं था। अगेन मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दिया, ठीक है। अब ये एक बेस था, अगर आप देखोगे इस तरीके से करके, यहाँ पर इसका एक ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट कैंडल के साथ हमारी इनसाइड कैंडल थी, इसका कॉन्टिन्यूएशन देने की ट्राई की, लेकिन यहाँ पर रिजेक्शन आ गया। Now notice this pattern here, this is a trapping scene completely. एक तो जब मार्केट जितना इस दिन चौपी होता है ना, इस तरीके से ट्रैपिंग हो रही हो, तो उस दिन तो अवॉइड करना चाहिए ट्रेडिंग। बाकी अगर आप ये पैटर्न यहाँ पर थोड़ा अंडरस्टैंड करते हो, so this is the pattern here. इसका ब्रेकआउट आता है, ब्रेकआउट के बाद इनसाइड कैंडल मिलती है, हमारी एंट्री बनेगी इधर। लेकिन जैसे ही एंट्री बनी, उसी कैंडल जो वो कैंडल बनी यहाँ पर, सेम कैंडल के बाद ही नेक्स्ट कैंडल ने हमारी ब्रेकआउट कैंडल का लो निकाल दिया। This is trapping of buyers, ठीक है। अब ये जो ट्रैपिंग ऑफ बायर्स है, इस केस में हमारा जो पोजीशन बनती है ट्रैपिंग वाली साइड में, वो इस कैंडल का हाई एंड जो हमारा यही एक रिवर्सल कैंडल थी, इस कैंडल का लो हमारी एंट्री पॉइंट बनेगा। और सेफ के लिए आप ब्रेकआउट कैंडल का लो ले सकते हो एंट्री पॉइंट के लिए, ठीक है। सो यहाँ पे एक तो हमारी ट्रैपिंग की कंफर्मेशन मिल गई। अगर आपको पैटर्न यहाँ पर देखना है, so this was the pattern here. यहाँ पर जाके ये हमारा बना था एम पैटर्न, ठीक है। एम पैटर्न कभी भी बनेगा ना, हमेशा याद रखना इस तरीके से आपको हैमर या ट्रैपिंग कैंडल जरूर मिल जाएँगी। अब ये एम पैटर्न बना, ये हमारे लिए ऑपोजिट कलर कैंडल था जिसके साथ ब्रेकआउट आया, सो इसका हाई हमने यहाँ पे मार्क कर दिया एज अ हाई एंड उसके बाद हमें ऑपोजिट कलर कैंडल चाहिए थी, ये मिल गई हमें ऑपोजिट कलर कैंडल। जैसे इसका लोड निकला, हमारी यहाँ पर एंट्री थी, थोड़ा सा मार्केट ने टाइम स्पेंड करने की कोशिश की, लेकिन उसके बाद काफी अच्छा एक स्टीप फॉल, दो कैंडल में ही काफी अच्छा फॉल हमें यहाँ पर दिखा। सो अगर मार्केट कभी भी इतना चौपी होने के बाद एक बेस बनाती है तो वो अच्छा इसी टाइप के दो कैंडल में फॉल, फॉल, अ, जो है वो देती है। उसके बाद अगेन जो ये गैप था वो फिल हुआ, मार्केट दोबारा से अपने इसी इंपॉर्टेंट सपोर्ट के पास आके एंड then again यहाँ पर एक अच्छा रन हमें अपसाइड देखने को मिला। नाउ अब कल के लिए इस चीज में क्या इंपॉर्टेंट है, this is the trend line here and अगर आप यहाँ पर देखोगे तो इस तरीके से ये भी एक रेंज बन गया है।
जो एक रेंज है वो स्क्वीज हो गई है। अगर आप यहाँ पर नोटिस करते हो दिस इज द रेंज जो स्क्वीज हो गया है। इसका अगर हमें अपसाइड में ब्रेकआउट मिल जाता है और कॉन्टिन्यूएशन मिलेगा तो हम अपसाइड के जो टारगेट्स हैं वो इसमें देख सकते हैं। बट अगर इस रेंज का डाउन साइड में ब्रेकआउट मिलेगा तो हम इसके डाउन साइड के टारगेट्स लेंगे, सिंपल। सेम केस अगर आप जाके nifty में नोटिस करते हो यहाँ पे, सो nifty में अ, अगर हम कल के लिए डिसाइड करें सो ये हमारे लिए ट्रेंड लाइन है, ठीक है, जो हमारी फाइव मिनट टाइम फ्रेम पर है। बिगर ट्रेंड लाइन हमारी यहाँ है जो हमने थर्टी मिनट्स पर आवरली टाइम फ्रेम पर देखी है। इसके बाद अब डाउन साइड के लिए जो हमारा व्यू है वो ये रहेगा। तो दिस इज अ रेंज, क्योंकि मार्केट ने काफ़ी अच्छा एक स्ट्रॉन्ग, अ, जो है क्लोजिंग देने की यहाँ पर ट्राई भी की, तो इसके ऊपर हमारी डायरेक्ट बाइंग बनेगी क्योंकि यहाँ पर एक बेस बन रहा है। इसके ऊपर ब्रेकआउट नेक लाइन के ऊपर हो जाएगा, ट्रेंड लाइन के ऊपर हो जाएगा, फिर उसके बाद हमारा ये एक रिजेक्शन रहेगा। अगर ये रिजेक्शन का ब्रेकआउट भी मिलता है तो हम अपसाइड रैली देखेंगे इसमें nifty में। डाउन साइड का व्यू हमारा इस कैंडल के नीचे ही है क्योंकि यहाँ से सपोर्ट आया, तो यहाँ पे इस सपोर्ट को ब्रेक करने के बाद हमारे इस सपोर्ट के रेंज तक हम मार्केट को आते हुए देख सकते हैं। मीनवाइल अगर प्राइस जो है इसी रेंज में ट्रैवल करता रहेगा तो इतनी चॉपीनेस हमें मार्केट में देखने को मिलेगी, तो इस हाई एंड लो को मार्क करके रखेंगे। तो आई थिंक सारे पॉइंट्स बहुत बहुत अच्छे तरीके से क्लियर है। Now if you want something more और किसी और चीज़ पे आपको चाहिए कि मैं पर्टिकुलर वीडियो बनाऊं या फिर, अ, किसी और चीज़ पे आपको analysis चाहिए, कुछ और इंक्लूड कराना, तो आप कर सकते हो। मेरी साइड से ये वाली चीज़ें हैं। अ, और crypto, crypto में हमें कहाँ से कैसे प्राइस एक्शन सीखना है। देखो crypto में मेरा आपको ग्रुप बनाने का जो हमने crypto में स्टार्ट करने वाला है, अ, crypto में जो ग्रुप है उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, प्लस में आप कौन से अकाउंट में एक सेफ crypto में ट्रेड कर सकते हो, यूएस मार्केट में कर सकते हो, उसका अकाउंट का लिंक भी मैंने दे दिया है। तो जिनके, जिनको ऐसे प्रॉब्लम होती है कि कभी पैसे वेस्ट ना हो जाए और कोई, अ, इलीगल हो, तो ऐसा कुछ नहीं है, वो टेस्ट करके उसके बाद ही उस, अ, अकाउंट का लिंक दिया है मैंने यहाँ पे, तो वो लीगल है, उसमें ऐसा कुछ ट्रांजेक्शन का इशू नहीं आएगा। Now important thing is, crypto का मतलब ये नहीं है कि आप पूरा अमाउंट उसमें डाल दोगे, लॉस करा लोगे, ऐसा बिल्कुल भी आइडिया नहीं था। crypto और commodities, गोल्ड वगैरह यूएस मार्केट का, अ, डिस्कशन और स्टार्टिंग हमने इसलिए की है ताकि कुछ और टाइम हम मार्केट के साथ स्पेंड करें और टेक्निकल analysis सीख सके कि crypto में भी इस तरीके से चीज़ें हो रही है। आपको वहाँ पे नोट करना है, जो प्रोफेशनल लोग हैं जो जॉब कर रहे हैं उनको इवनिंग के टाइम पे कुछ लाइव मार्केट जैसा चलते हुए दिखे अपने चार्ट पर, क्योंकि ये जो चीज़ें मैं सिखा रही हूँ M pattern, W pattern, support resistance, ये सेम वहाँ पर भी फॉलो होते हैं, ठीक है। तो आप वहाँ पर भी अपना जो टाइम है वो स्पेंड कर सकते हो। सो ये कंप्लीट, अ, एक जो व्यू है वो रहेगा। प्लस में लेटेस्ट अपडेट मैंने आपको दे दी है कि मोस्टली जो वीडियोस आपको weekly मिलेगी, जो डेली अपडेट्स होंगे वो शॉर्ट क्लिप्स आपको मिल जाएंगे, अ, मार्केट में क्या सीखने को मिला क्या नहीं, पूरे दिन पूरे हफ्ते का analysis हम weekly analysis में करेंगे।
डेली बेसिस पे जो पॉइंट्स और इंपॉर्टेंट सीखने के थे वो आपको टेलीग्राम पे अपडेट होंगे। It is just to save my time because I am doing some research on some things, और अगर आपको कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें चाहिए तो वो आपको मिल जाएंगी। सो, उसके लिए कनेक्शन बना रहेगा। Now so do maintain your support, I need your support. Do share the video with your loved ones because जितने ज़्यादा लोगों के पास जाएगा उतना ज़्यादा मेरा motivation बढ़ता है और चीज़ें न्यू लेके आने का। ठीक है, जितने ज़्यादा मुझे नंबर्स इंक्रीज होते हुए दिखते हैं उतने ही न्यू चीज़ें और न्यू रिसर्च करके मुझे लाने का एक motivation वाला जो लेवल है वो मेरा मेंटेन रहता है। Okay, so do subscribe the channel, do share the video with your loved ones. With this thank you so much. Be professional trader and happyfinancialliteracy.